आज का जो हमारा टॉपिक है वो डिटर्मिनेशन ऑफ अलेक्टोड पोटेंशल ऑफ जिंक लास्ट वीडियो आलेक्टोड पोटेंशल से रेलेटड सारी बेसिक्स हमने कवर की थी बिटे उसमें आज हम जिंक और कॉपर का अलेक्टोड पोटेंशल जो हमारी फिर्स्ट गेमिस्ट्री चेप्टर नमबर सेवन के कोर्स में मौझूद है बुक में मौझूद है हम उसे डिसकस करेंगे आपको बताया था वैटे अलेक्टोड पोटेंशल निकालने के लिए किसी भी चीज के लिए वोलडाइक सेल बनाना पड़ता है जो कि दो सेल्स पर कंसिस करता है एक रेफरेंस जो के कौन से समाल होगा शी इस टेंडर्ड हाई्डरोजन ये पूरी डिस्क्रिक्शन लास वीडियो में मौझोद है जबके दूसरी तरफ वह लेक्टोड जिसका ऑलेक्टोड पोटेंशल निकालना है वो मेटल का स्टृप लेए उसके सीलूशन में आइनिक सीलूशन में डिप कर दें तो वह जिंक का स निकालना है तो देखो पिटे जिंक का स्ट्रिप जिंक का चोट पीस लिया है और उसको जैड़ने सफोर के अंदर डिप किया वाई यह जिंक अलेक्टोड और यह शी इस दा वोल्टाइक से डाइग्राम बनाने के कहेंगे अगर तो यह डाइग्राम बनाएंगे आप सीक अब यह अलेक्ट्रॉन जायट सी बाते पिटे दिखते नहीं है यह दो तीन तरीकों से पता चल सकता है नमबर वान यह वोल्ट मीटर यह पोटेंशो मीटर लगा होता है इसका निडल अगर इस तरफ गिर रहा है तो इसका मतलब इलेक्रॉन यहां से यहां जा रहे है और इस तरफ गिर रहा है तो अलेक्ट्रॉन यहां से यहां आ रहे है लेकिन अगर डिजिटल आपके पास वोल्ट मीटर यह पोटेंशो मीटर रहे है तो उसमें निडल तो नहीं होगी उसमें तो अलेक्रॉन यहां से वाँ जाते वे दिखेंगे तो फिर कैसे बदा चलेगा आप देखेंगे कि अगर जो आपका मैटल का स्ट्रिप लगा हो है वो आइस्ता इस्ता क्या हो रहा है डिजॉल हो रहा है इसका मतलब यहां पे ऑक्सिडेशन हो रही है और मुझ जाएंगे कहां वहां पे लेकिन अगर यह जो मैटल की स्ट्रिप है यहां इस्ता इस्ता क् क्या हो रही है? Oxidation. और शी पर क्या हो रही है? Obviously बाद है reduction. ये बाद last lecture में हमने बहुत तफसील एंद इस पर विटे गुफ्तबू किया सारी basics ये पूरा cell हम discuss कर चुके हैं. Now, ये oxidation, ये reduction. The cell on which oxidation take place is called anode. And the cell at which reduction take place is called cathode. ये कभी भी नहीं बूलना. चीक है? याद कैसे रखेंगे? देखें भई. Anode पर हमेशा oxidation, cathode पर हमेशा reduction. A क्या है? वाविल. तो जो वाविल वाला electrodes पर reaction भी वाविल वाला होता है. C क्या है? Consonant. जो consonant वाला electrodes पर reaction भी कौन सा होता है? Consonant वाला. तो हमें बादा चल गया कि reaction क्या हो रहे है यहां पर क्या हो रहे है ठीक है अब क्यूंके zinc पर हुई है oxidation लेकिन जब हम self potential निकालते हैं या जब हम किसी भी element का electrode potential निकालते हैं तो वो निकालते हैं reduction potential तो zinc का जो oxidation potential आया है क्यों कह रहो मैं oxidation potential तो कि zinc पर हो रही oxidation वो आया है जो यहां पर वोल्ड मीटर हमें reading देता है वो आती है 0.76 वोल्ड ठीक है तो zinc का oxidation potential मुझे मिला 0.76 वोल्ड लेकिन मैंने आपसे क्या कहा कि electrode potential IUPAC के rule के मताबिक reduction potential निकालना होता है oxidation potential नहीं निकालना होता तो last lecture electrode potential की जिसमें हमने basics बताएं थी उसमें मैंने एक formula बताया था कि e red is equal to minus e oxide तो zinc का जो electrode potential यह reduction potential है वो क्या हो गया 0.76 वोल्ड यह minus क्या शो कर रहा है minus का sign शो कर रहा है कि reduction potential के साथ कभी भी किसी element के अगर minus लगा वाइट means कि actually element क्या हो रहा है oxidize हो ठीक है तो यह आपके बाद यह जिसके साथ minus लगावा है मतलब कि वो क्या है आनोड के दवर पे काम कर रहा है और जिसके साथ minus नहीं है जो प्लस में वो किसके दवर पे काम कर रहा है cathode के दवर पे काम कर रहा है बाकी अभी इसको फर्दर बताते है cell potential निकालने है पूरे cell का potential तो उसका formula है e cathode minus e anode cathode कौन है यह रहा शी का potential कितना होता है? 0.00 minus E anode कितना है? minus 0.76 minus minus plus तो इसका cell potential बिटे कितना आएगा? थोड़ी सी congested हो गई है जगा बोट छोटा है उसकी वज़ा से E cell इसका आएगा 0.76 ठीक है? तो ये आपके पास इसके हवाले से बात होगी now reactions क्या क्या हो रहे है? दो ये दो हाफ सेल्स हैं में reaction क्या हो रहे है? zinc पर क्योंकि oxidation हो रही है तो zinc जो कि solid है convert हो रहा है zinc के ions में और दो electron loss कर रहा है क्योंकि यहाँ oxidation हो रही है E oxy 0.76 वोल्ड similarly बिटे यहाँ पर शी पर क्या हो रही है? reduction it's positive ions electrons क्या कर रहे है? gain कर रहे है convert हो रहे है किसमे? hydrogen gas में और इसका जो हमारे पास आएगा वो reduction potential होगा 0.00 वोल्ड ठीक है? जब हम overall reaction करेंगे पूरे cell में होने वाला reaction दोनों equations को क्या कर लेंगे? add दोनों equations को क्या कर लेंगे? add कर लेंगे और जब दोनों equations को add करेंगे electrons, electrons क्या हो जाएंगे? cancel out तो मेरे पास जो net reaction बनेगा zinc प्लास तूएच पॉजिटिव एरो zinc convert किसमे हो गया बिटे? ions में और hydrogen, gas बन गई that's it that is the electrode potential of zinc revise कर लेतें यह zinc का electrode potential निकालने voltaic cell बनाओ है voltaic cell में यह she क्योंकि reference है यह zinc का electrode जिसका potential निकालना है क्या observe किया गया? 0.76 volt value DME किसने? हमारे potentiometer या voltmeter ने electron का transfer यहां से यहां जाता हो दिखाए इसका मतलब कि zinc वाले cell पर क्या हो रहे है oxidation और studying पर यह जाती है वो जहान reduction हो तिया तो zinc का electrode potential आया oxidation potential 0.76 volt लेकिन क्यूंकि oxidation potential हम measure नहीं करते हैं हम उसको reduction potential में convert करना है तो यह क्या हो गया? माइनस cell potential का formula लिखा वह E cathो cucumber minus E Carolyn वो यह आ गया उसके बाद रेक्शंज जिंक पर ऑक्सिडेशन शी पर रेटक्शन ओवराल रेक्शंज में दो इलेक्ट्रॉन से दो एलेक्ट्रॉन कैंसे लोगाई यह आपके बास बन गई equation अब हम बात करेंगे copper के electrode potential की किस तरह से copper का electrode potential हम determine करते हैं बिल्कुल इसी तरह सही है बस सोड़ा सा फ़र्क है वो हम यहाँ पे discuss करेंगे ठीक अच्छे बिटे copper का electrode potential लिकाल मैं वोल्टाइक्सल बन गया अब देखने में अगर देखेंगे पहली नजर तो लगे का यह तो वही का वही है नहीं चेंज है strip copper की है solution copper sulfate का है यह copper electrode का ला रहा है ठीक है बिटे she constant है पहली बताया था भाई किसी भी चीज़ का electrode potential निकालना है तो she तो रहेगा बगएर she के काम नहीं होता ठीक है standard hydrogen electrode या reference electrode वही का वही है copper आ गया इस बार जो हमें value पता चली वो पता चली जनाब इस जो potentiometer लगावा है इसने value दी 0.34 volt ठीक है और एक और चीज़ क्या observe हुई है कि electron की to transfer electron की जो movement है वो from she to copper electrode है मतलब she पे क्या हो रही है इस बार oxidation she इस बार electron loss की तरफ चला गया और copper पे क्या हो रही है reduction तो जनाब बाला copper का electrode इस बार क्या है cathode है अनोड है cathode और she क्या है इस बार and ठीक है तो ये इस बार मामला थोड़ा सा क्या हो गया different cathode पे क्या हो रही है reduction तो copper का जो potential आएगा वो आएगा ही क्या reduction potential e red is equal to 0.34 volt क्या इसके साथ minus लगेगा नहीं लगेगा क्यों नहीं लगेगा ये तो होई reduce रहा है sink के साथ क्यों लगा था क्योंके वो oxidize हो रहा था oxidation potential को reduction potential बनाने के लिए उसके साथ हमने minus लगाया तो यहां से कोई बात बता चलती है के reduction potential हमें बताते है tendency of an element to reduce जिन elements का reduction potential minus में होता है मतलब वो आइसकता से reduce होते हैं या वो reduce बहुत slow होते हैं या वो reduce नहीं होना चाहते और जिनका plus में होता है वो reduce असानी से होते हैं जादा बढ़ता चला जाएगा potential reduction potential असानी से reduce होंगे और जितना कम होगा उतने slow वो reduce होंगे तो यह reactivity को बताता है जिसको हम बढ़ते हैं किसमे electrochemical series में जितने भी elements हैं उनके electrode potentials निकालके reduction potential निकालके हमने क्या बना ली एक series बना ली गई है और उस series को हम क्या करते हैं फिर study करते है elements की properties पढ़ने के लिए ठीक है अच्छे ठीक अब copper electrode पे बटे क्या reaction हो रहा है copper electrode पे reaction हो रहा है कौन सा reduction copper के ions जो थे उन्होंने क्या किया electron gain किया convert हुए किसमे copper में और ये reduction हुई है 0.34 volt शी hydrogen gas थी electron loss करके H positive ions में convert हुई यहां क्या हुई है बटे oxidation overall reaction में क्या होगा electron से electron cancel हो जाएंगे क्या रहा copper के ion और hydrogen gas convert किसमें हो गए copper metal और H positive ion में जबके यहां जो हमारे पास potential आया वो कितना आया यह हमारे पास answer तो zinc और copper दो अलग अलग tendency रखने वाले metals हैं zinc electron loss करने की tendency रखता है मतलब उसमें reduction कम होती है वो reduction की तरफ नहीं जाता है जबके copper electron gain करने की capability लगता है मतलब के वो reduction की तरफ जाता है यह हमारे पास है पिटे electrode potential और उसकी determination दो अलग अलग videos हैं पहली video जब आप देखेंगे तो उसमें सारी basics हैं और आज जो यह हमारी video है इसमें हमने determination की बात किये सरिफ दो ही elements में बात किये zinc और copper पे क्यों बात किये हैं क्योंके हमारे course में यही दो given है ठीक है पिटे अब अगर आप एक बात और याद रखें कि अब बगएर शी के voltage cell बन सकता है यहाँ पे हम कोई और सा element लगा दें जिसका potential हमें पता हो तो वो भी हम use कर सकते हैं यहाँ copper लगा हुआ है साथ में zinc लगा देंगे ठीक है अब आपके पास एक last बात बता दू आपके पास दो element है एक x है एक y है मैंने आपको यह दोनों दिये हैं इसमें से x जो है उसका reduction potential है minus 0.16 volt और जो y है उसका है 0.92 volt यह दो elements है let's say na hypothetical यह ज़स्ट समझाने की बात है अब हम copper की बात नहीं कर रहे हैं बैने का यह दो elements है इनका हमने voltaic cell बनाया है बताएं किसकी oxidation होगी और किसकी reduction होगी बहुत असान सी बात है जिसका minus में है उसकी क्या होगी oxidation जिसका plus में है उसकी क्या होगी reduction तो जब इनका voltaic cell बनेंगे तो electron की movement x से किसकी तरफ होगी y की तरफ होगी ठीक है बत के लियर होगी तो यह हमारे पास electrode potential chapter number 7 solution and electrolyte first year कराची board जिएगा वीडियो को like कीजिएगा जो क्यूरी हों वो comment section में आप बिलकुल पूछ सकते हैं पहले भी आप से कहा गया है बाकी important topics numericals वगरा यह सब के सब हमारे facebook के page सरस्वंद education zone पे upload हैं वहां से आप देख सकते हैं पे बहुत सारी चीज़े और भी मौजूद है जो के आपके लिए बड़ी helpful होंगी thank you allahafis